ये ये गीता को, रामायण को मनुस्मृति का विलोम शब्द है, ये उनको सुपरसीड करता है। और आर्टिकल तेरह के अंदर ये कहा गया है कि आज के बाद कोई ना मनुस्मृति का राज्य चलेगा, न हिंदुओं की किसी स्मृति का चलेगा, बल्कि ये भारत का संविधान के द्वारा देश का शासन चलेगा। जो लोग समानता के विरोधी हैं, जो लोग मानवता के विरोधी हैं, जो लोग भाईचारे के विरोधी हैं, वो संविधान के विरोधी हैं, वो अमन के विरोधी हैं। और मैं आपको बता दूं कि आज विश्व के सामने सबसे बड़ी समस्या है कि युद्ध को चुने या बुद्ध को चुने। और बुद्ध ने कहा है कि जब किसी मनुष्य की शक्ति होती है और शक्ति के होते हुए जो मनुष्य शांत होता है उसे ही शांत प्रिय व्यक्ति कहा जाता है। शक्ति के नष्ट हो जाने से कौन व्यक्ति शांत नहीं हो जाता है।
मैं तथागत गौतम बुद्ध को नमन करता हूं और बोधिसत्व बाबा साहेब डॉक्टर अम्बेडकर को नमन करता हूं और भारत के संविधान को जो आज छब्बीस जनवरी को हम संविधान दिवस के रूप में मना रहे हैं उनको भी नमन करते हैं। और पूज्य भंते जी और मंच पर बैठे हुए श्रोता वक्तागण मेरे सभी को जय भीम, नमो बुद्धाय। हमारे जो जो बहुत ही धर्म साथी हैं, धर्म बंधु हैं रंजीत सिंह जी, उन्होंने बहुत ही ये समझे कि अपना समय भी बहुत ज़्यादा खर्च किया है और बहुत ज़्यादा अपना धन भी धर्म के प्रचार के लिए किया है। और मैं केवल दिल्ली और सादरी की बात नहीं करूंगा, बल्कि दिल्ली एन सी आर की बात नहीं करूंगा, लेकिन खुर्जा, अलीगढ़, बुलंदशहर, नोएडा जैसे जगह पे भी अपने पास से पैसे जाकर लगाकर धर्म का प्रचार किया है। हम इससे पूर्व हमने जो प्रचार कैप्टन सुमेर सिंह साहब के साथ में किया और ये भवन बनाने में और दिल्ली के बुद्ध विहार बनाने में उनका और उनकी टीम का बहुत बड़ा योगदान था, जिसे भुलाया नहीं जा सकता। इसके साथ में अपने साथी उमेश सिंह साहब से को भी और उनकी टीम को भी बहुत साधुवाद करूंगा, क्योंकि पिछले चालीस बयालीस सालों से जब से दाढ़ी मूछ भी नहीं उगरी थी, जब से हम सब नर्क में सम्मिलित है, तो मैं भारतीय संविधान के बारे में अपने विचार व्यक्त करूंगा। भारत के संविधान में टोटल एक लाख छियालीस हजार वर्ड है। भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है उसमें टोटल एक लाख छियालीस हजार वर्ड है, जिन वर्डों में पौने पाँच सौ बार चार चार सौ पिछहत्तर बार इंडिया शब्द भारत के संविधान में आया है। तो भारत का जो संविधान है वो विश्व का सबसे बड़ा संविधान है और भारत के संविधान के बाद जो नीदरलैंड का संविधान है वो दूसरा विश्व का सबसे बड़ा विस्तृत संविधान है। भारत के संविधान के अंदर बाईस चैप्टर हैं, बाईस पार्ट हैं, बाईस parts of the constitution of India. और बाबा साहेब डॉक्टर अम्बेडकर ने आधुनिक बौद्ध बनने के लिए ही बाईस प्रतिज्ञाओं को बाईस प्रतिज्ञा बनाई है।
तो प्रतिज्ञा तो उनके लिए है, हमारे लिए तो कमांडेंट उनके आदेश थे कि इन बाईस कमांडेंटों को सच्चा बौद्ध बनने के लिए आपको इन बारह पैमाने पर तराशना होगा। जैसे हम चौबीस कैरेट का सोना है, वैसे बौद्धों का मापदंड उन्होंने बाईस प्रतिज्ञाओं के आधार पर बनाया है। और जो आर्टिकल इक्यावन है उसमें बौद्ध धर्म को बौद्ध धर्म को समावित किया गया है, जो ये कहते हैं कि पूरा वर्ल्ड एक एक मतलब फ्रेटर्निटी, विश्वबंधुता का काम करेगा, एक भाईचारे के कुटुंब का काम करेगा। ये बौद्ध धर्म की बात है, ये हिंदू धर्म की कंसेप्ट नहीं है कि सब लोग समान हैं। इसलिए भारत शांति का प्रयास करेगा और भारत जो है आ, मतलब इक्वलिटी, लिबर्टी एंड फ्रेटर्निटी का प्रयास पूरे विश्व के देशों में स्थापित करने की बात करेगा। ये बातें बाबा साहेब डॉक्टर अम्बेडकर ने fifty fifty one article of Indian constitution में मेंशन की है। दूसरी बात, जो आर्टिकल इक्यावन फिफ्टी वन ए है, जो उसका पार्ट फोर ए है, उसमें ये कहा गया है इस क्लॉज में कि it shall be the bounden duty of every citizen of India to establish the scientific temperament, कि भारत के अंदर विज्ञानवाद की स्थापना हो, वैज्ञानिक विचारधारा हो, जो बुद्ध की विचारधारा है, और अंधविश्वासों को खत्म करने का प्रयास हर व्यक्ति हर व्यक्ति करेगा। दूसरा मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो शेड्यूल थर्ड है, अनुसूची थर्ड है भारतीय संविधान की, उसमें ईश्वर का नाम लेने के लिए कोई स्थान की जरूरत नहीं है। और बाबा साहेब डॉक्टर अम्बेडकर ने संविधान के बाबत बताया है कि ईश्वर का नाम लेने की कोई जरूरत नहीं है। तो भारत का संविधान एक बौद्धों का पवित्र पवित्र दस्तावेज है, एक बौद्धों का पवित्र पुस्तक है जिसकी रक्षा हम लोग करते हैं। जिस प्रकार किसी वन की रक्षा सिंहों के द्वारा की जाती है और सिंहों की रक्षा वन के द्वारा की जा सकती है, उसी प्रकार भारतीय संविधान की रक्षा आपके द्वारा होगी और आपकी रक्षा और भारत के संविधान के द्वारा होगी। वे लोग जिन पर सदियों से जुल्म, सितम, अन्याय, अत्याचार और शोषण किया गया है, ऐसे लोगों के लिए बुद्ध का धर्म और भारत का संविधान एक औषधि के रूप में सुझाया जा सकता है। बाबा साहब का एकमात्र जो उद्देश्य है वो भारत को बौद्ध में बनाना है। मैं आपको ये बात बड़े विश्वास के साथ कहना चाहता हूँ, जिस प्रकार हिमालय से गिरने वाली धारा को दुनिया की कोई भी ताकत समुद्र में मिलने से नहीं रोक सकती, उसी प्रकार भारत के अंदर बौद्ध धर्म को फैलने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती है।
भारत के अंदर बौद्ध धर्म बड़ी तेजी से, बड़ी मजबूती से फैल रहा है और ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ रहा है। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब कोई प्रचार दिल्ली की राजधानी में होता है तो इसका असर ग्रामीण क्षेत्र में जो कार्यक्रम को लोग सुनते हैं वो वहां जाकर प्रचार करते हैं और इससे प्रचार जो होता है इससे पूरा भारत बौद्ध में होगा। हम पूरी तरह से आशावान हैं, क्योंकि बुद्ध ने बुद्ध ने जो जापान में एक मंदिर पर बुद्ध का वचन लिखा हुआ है, अगर मैं अपनी उंगली से तुम्हें चांद को दिखाता हूं तो तुम चंद्रमा को देखो, मेरी उंगली को मत देखो। मैं मार्गदाता हूं, मैं मोक्षदाता नहीं हूं। और मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं जो धम्मपद की गाथा में आता है कि जब कोई नव तरुण बौद्ध धर्म में आ जाता है तो इस संसार को वैसे ही प्रकाशित करता है जैसे बादलों से मुक्त होकर चंद्रमा इस संसार को शीतल प्रसन्न मतलब कि प्रकाश देता है। मेरे साथियों, भारतीय जो संविधान है, भारतीय संविधान पिछहत्तर साल के बाद भी लागू होने के पिछहत्तर चौहत्तर साल के बाद भी उद्दंडियों को, यानी कि जो आतंकी प्रवृत्ति आदमी है, उनको सजा देने में कामयाब है। इसलिए भारत का जो संविधान है वो पूरी तरह सक्षम है, इससे बेहतर कोई संविधान नहीं है। और तीन सौ पचानवे नंबर आर्टिकल में लिखा हुआ है कि देश का कानून वो होगा जो भारत के संविधान में लिखा हुआ है। और आपको ये बता दूं कि ये जो संविधान है ये गीता को ये ये गीता को, रामायण को मनुस्मृति का विलोम शब्द है, ये उनको सुपरसीड करता है। और आर्टिकल तेरह के अंदर ये कहा गया है कि आज के बाद कोई ना मनुस्मृति का राज्य चलेगा, न हिंदुओं की किसी स्मृति का चलेगा, बल्कि ये भारत का संविधान के द्वारा देश का शासन चलेगा। जो लोग समानता के विरोधी हैं, जो लोग मानवता के विरोधी हैं, जो लोग भाईचारे के विरोधी हैं, वो संविधान के विरोधी हैं, वो अमन के विरोधी हैं। और मैं आपको बता दूं कि आज विश्व के सामने सबसे बड़ी समस्या है कि युद्ध को चुने या बुद्ध को चुने। और बुद्ध ने कहा है कि जब किसी मनुष्य की शक्ति होती है और शक्ति के होते हुए जो मनुष्य शांत होता है उसे ही शांत प्रिय व्यक्ति कहा जाता है। शक्ति के नष्ट हो जाने से कौन व्यक्ति शांत नहीं हो जाता है। तो भारतीय संविधान की रक्षा करना बाबा साहेब डॉक्टर अम्बेडकर के विचारों की रक्षा करना है, अपने समाज की रक्षा करना है। और जो Buddha and future of his religion नाम की बुक बाबा साहेब डॉक्टर अम्बेडकर ने लिखी है, उसमें लिखा है एक अच्छा बौद्ध होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, एक अच्छा बौद्ध होना कोई अच्छी बड़ी बहुत बात नहीं है, बल्कि बौद्ध धर्म में लोगों को आम लोगों तक फैलाने के लिए ये संकल्प होना चाहिए, सबसे बड़ी प्रवृत्ति की बात है।
दूसरी बात मैं आपको कहना चाहता हूं कि ये धर्म आशावादी है और बुद्ध ही वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने गुलामी को खत्म करा था, आदमियों को बेचने पर रोक लगाई थी। इससे पहले दुनिया में किसी व्यक्ति ने लोगों को बेचने में या खरीदने पर कोई रोक नहीं लगाई। और जो इंडियन I P C की धारा तीन सौ इकहत्तर और तीन सौ चौहत्तर है, जो आपका आर्टिकल तेईस है इंडियन Constitution का, कि किसी भी व्यक्ति को बेकार खरीदा नहीं जाएगा, उनसे गुलामी नहीं कराई जाएगी, ये सब बातें बाबा साहेब डॉक्टर अम्बेडकर ने आर्टिकल जो तेईस है कि शोषण के खिलाफ जो मतलब अधिकार है, फंडामेंटल राइट्स है, ये बाबा साहब ने पहली बार स्थापित करे हैं। और गुलामी बेगारी करने के लिए, लोगों को बेचने के लिए लॉर्ड मैकाले ने जो कानून तीन सौ इकहत्तर और तीन सौ चौहत्तर धारा बनाई I P C की, वो सबसे पहले भारत के अंदर सामाजिक क्रांति आई है। एक लास्ट बात करके मैं अपनी बात को खत्म करूंगा कि सज्जन के सज्जन के बुरे कर्मों से, सज्जन के जो दुर्जन के बुरे कर्मों से सज्जन की चुप्पी ज्यादा खतरनाक होती है। जो लोग आप पर कोई जुल्म करते हैं उनके खिलाफ आवाज उठाना चाहिए। और अंत में मैं अपनी बात करके बात को खत्म करूंगा कि जुल्मों का बीज हम बोने नहीं देंगे, अपने भारत को आग हम लगने नहीं देंगे। ए वतन तेरी खुशियों की कसम, तेरे दामन पर दाग हम लगने नहीं देंगे। जय भीम, नमो बुद्धाय, बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।